देखो यहां क्या लिखा हुआ है यहां इस अब name है ना तो name में formula कैसे लगा हुआ अब इसको count करना है तो count formula लगा लें तीन formula सिखाओंगा एक ठो count blank और एक ठो count a तीनों सिखाएंगे ठीक है तीनों में क्या कहा है देखो जब is equal to से कोई भी formula start होगा ठीक है अब ये question पुछता है कि कोई भी formula एक्सल में किससे start होगा तो किससे start होगा हाँ कभी-कभी plus लगा करके भी formula start कर दिया जाता है लेकिन आप ये answer में बोलिएगा कि equals to लगा करके ही formula start होता है देखो plus लगा करके भी start कर दिये अब ये count कर देगा इन सबों को ना हाँ देखो ये पूरा select कर लिये हम bracket को close किये, enter किये ये देखो ये तो 0 बता रहा है 0 बता रहा है ना क्यों बता रहा है क्योंकि count formula के वह numbers को count करता है ठीक है text को नहीं count करता है, ये text लिखा हुआ है ठीक है तो text को count करेगा नहीं तो फिर text के लिए कौन सा formula यूज होगा count a तो यहां लिखो count c o u and t count a देखो यह count a आ रहा है count a ले लो अब इन सब को ले लो count करो तो count हो है यह तो गिन सकती हो ना गिनो 12 है 11 है कि 12 है 11 है ठीक है देखो 11 आ रहा है अब यही formula count वाला इस पे apply करते हैं क्योंकि इसमें तो यही word है ना इस पे तो apply हो जाएगा क्या नहीं इस पे भी नहीं अप्लाई होगा क्योंकि count formula की ऊप्लाई कीवल और कीवल किसको गिनता है numbers को गिनता है ठीक है तो देखो इसको भी apply करेंगे तो नहीं apply होगा है ना तो इस पे भी हम क्या लगाएंगे count a लगाएंगे तो यहाँ पर लिखिए c o u and t count a count a हो गया count a लगाने के बाद अब इसको पूरा select कर लिजिए और इसको बंद कीजिए और अब enter प्रेस कर दिजिए तो देखिए 11 आ रहा है ना अब इसमें क्या करेंगे इसमें दोनों हैं यह गई से होगा count से होगा ना तो count लगा लेते हैं c o u and t count आ गया अब यहाँ पर क्या करता हूँ उपर से नीचे तक select कर लेता हूँ count हो है यह गिनो तो यह 11 है 11 आना चाहिए लेकिन यह 10 आ रहा है कारण क्या है कि एक ठो इसमें यह वाला जो है यह text format में है ठीक है कि यह text format में है तो इसको अलग से हम यहाँ पर count कर सकते हैं जैसे मलों यहाँ पर लिख देंगे c o u and t count a तो यहाँ पर यह count a जो है केवल text को count करेगा text कितना है इसमें एक है तो एक एक बताएगा answer यह 11 आ गया कारण क्या है क्योंकि यह जो count a formula है सिर्फ text को नहीं count करता है किसको किसको count करता है text को और numbers को दोनों को count कर देता यह फाइदा है count a लगाने का ठीक है अब देखो अगर मालों की बीच बीच में से यह यह देखो यह नाम delete कर दिया यहां से यह delete कर दिये यहां से यह delete कर दिये तो अभी देखो यह क्या हो रहा है यहाँ पर यह घट गया लेकिन यहाँ पर एक और formula होता है blank का तो count blank लगाओ count blank तो देखो यह count blank यह क्या करेगा खाली जो खाली वाला column है जिसमें कुछ भी नहीं लिखा हुआ है उसी को गीनेगा देखो यहां तक ले लिए bracket को close किये enter किये तो देखो खाली गीन करके एक बता रहा है कि एक ठो खाली है है ना तो यह count blank है ठीक है ना समझ मैं रहा है कि नहीं